हेलो स्टुदेंट जैनल सिराश्चेक डिश्डिया आज लेलपी का लेक्षर नुम्बर फॉर है जिसके हम कवर करेंगे नए पॉइंट्स आफ लेलपी तो स्टाइट करेंगे आज अच्छा करेंगे आज लेलपी का लास्ट लेक्षर इसमें और एक पार्ट है कनवर्जन और कनवर्जन तुम लोग अगर 14 स्टाइट का वीडियो भी देखो के तो भी काम हो जाएगा जो लोग लाइब देख रहे हैं उनको और बाकि जो आफ लाइन यहां पर बैठे आपको चे तो कनवर्जन का एक सम में करवा दूंगा यह इस एक्विवालेंट वियर अमाल कमेशन ओनली जो अमाल कमेशन आपने किया है ओल्ड कंपनी बंद होता है डिसलीशन आपको याद है तो ठीक है ने तो जो लोग लाइब देखने वाले उनको में बोल रहा आप 14 स्टाइड का कन वाला जो टॉपिक है वो लिमिटे लाइब दू पार्टनर्शिप फर्म वाला टॉपिक आप देख लो आपको काम हो जाएगा और ओफ्लाइन वाले को चलिए तुम्हें एक सम्म ऑफ्लाइन करवा ठीक है क्या तो आज एफे का लास्ट खतम हो जाएगा एफे में हमने सब कम्प्लीट कर लिया है अमाल का मेंशन में अप्लोड कर दिया है आपको एक्स्प्लेंड कर दिया है उसके बाद लिक्वीडिटर एक्स्प्लेंड कर दिया है मैंने दोनों स्टेट्मेंट वाला एक्स्प्लेंशन दिया है एक लिक्वीडिटर फाइनल अकाउंट बनता है स statement of affair वला बनता होगा बराबर A, B, C, D, F, G, H वला उसके बाद आपको मैंने foreign currency करवा दिया है, ledger भी करवा दिया है, journal entries भी करवा दिया है, बराबर है ledger accounting भी हमने किया है, fine, उसके अलाबा underwriting का shares का आपने पूरा complete किया, which journal entry, balance sheet नहीं आएगा underwriters में, foreign currency balance sheet नहीं आता है, छीक clear है, पक्का, clear, F is done, बसता है तुमारा costing, इसके बाद से lectures के अंदर हम लोग contract costing स्टार्ट करेंगे, costing के अंदर हम भी बोल रहा हूँ, जो लोग live देख रहे हैं, उनको बोल रहा हूँ है, कि आपको costing में सिफ contract costing नहीं मिल रहा है, बाकि सब को सब मिल जाएगा, contract costing के अलावा contract costing मेंने, SY को पढ़ा है, SY वाफ को वीडियो देखूँगे, तो भी काम हो जाएगा, बाद नया वीडियो कल से शूट करना चालू कर दूआ, तो contract costing का नए वीडियो आ जाएगे, marginal costing, already वीडियो शूट करके रखा है, m.com के नाम पे मैंने सेफ किया है, m.com, इस semester के लिए, टी वाइब काम को definitely काम आएगा, standard costing भी जो मैंने, m.com के लिए शूट किया, वो आपके लिए काम आजाएगा, मतलब जो लोग live देखने वाले उनको बूल रहा हूं है, marginal costing, standard costing, process costing, ये तीनों के वीडियो अप्लोडेड है, cost control laser जो है आपका, COC, cost control वाला, I will try, क्यूंकि वो costing का टॉपिक है, contract costing का वीडियो में shoot करने वाला है, okay, contract के वीडियो जाएंगे, उसके साथ ही साथ, taxation में जो ITC मेंने अभी complete किया, ITC के बाद registration पार्ट बच जाएगा, value of supply, students पूछ रहे, value of supply, value of supply, value of supply, अभी आपने ITC का जो sums देखा है, उसका addition ही value of supply है, चाहिए तो एक ल कोशन्स आपको मिल जाएंगे, taxation, computer, commerce, economics, economics के कोशन्स आ गए, कुछ 31 कोशन्स है, 31, यह 31 कोशन्स पढ़के जाओ, मैं उन teachers में से नहीं हूँ, कि 31 में से 10 कोशन्स दे दूँगा, यह 15 कोशन है, 15 ही पढ़ो, और बच्चे लालच में आ जाए, 15 है, 31 क्या पढ़ने का 15 पढ पढ़के जाओ, अच्छे results के लिए बोल रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि just passing के लिए बोल रहा हूँ, 31 questions में definitely आपको 60, 70 plus marks मिलेंगे, अगर आप अच्छे से सब पढ़के जाते हो, same goes with your commerce, taxation, computer accounting, अगर taxation, computer accounting ready नहीं होता है, आज, economics ready हो चुका है, economics की questions मिल जाएंगे, वो जो questions द नहीं PDF शेर कर रहा हूँ, आप cross check कर लेना, clear, समझ मैं, and one more important thing, कि जो theory questions दिया है, I am trying, उस theory question का answers का keyword आपको दे दूँ में, मतलब points, economics, commerce, दोनों के लिए बोल रहा हूँ में, मतलब economics के 31 questions है, उस questions के जो points होते है, pointers, I am trying कि अगर वो भी ready हो गया, तो वो भी आपको provide कर सब्सक्राइब, ताकि आपको pointer से याद हो जाए, और फिर बाद में, मसाल आप भर दो, commerce का भी कुछ नए questions आया है, वो भी मैं आपको देने वाला हूँ, नहीं आप, because देखो, मैं अभी इसलिए बोल रहा हूँ कि आप उतना पढ़ के relax हो, अगर मेरा commerce हो गया, मेरा economics हो ग काच का, limited liability, last sum है, जड़ा ध्यान से जोसफ, फटा फटा फट्राइब करेंगे, देखते कितने time में, मेरे को explanation कर रहा है, आप solve करेंगे तो आपको कम time लगए, फिर भी I will start, अभी आपन स्टार्ट कर रहे हैं, देखते कितना time लगता है, हम solve करने, सबसे बेला है, श्री रा इन क्रीज, डिक्रीज, वेजेज, पर्सोनेल, एक्सपेंसे, सैलरी, परसोनोल, एक्सपेंसे, असेट, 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 कल किया था आप ने, डेटर, इंशरेंस, एड्मीन के अंदर, या तो इंशरेंस के अंदर, जीदर आपने heading डाता है, बहाँ पे आजाएगा, पूल रहा है यह उमर में इस नॉर्मल बेटा पावर एंफिल पावर एंफिल हेडिंग है न अपने पास तो उसके बाद क्यापिटल पार्टनर्स क्यापिटल में चले जाएगा सेल्स ग्रॉस टरन ओवर क्रडिटर्स क्रडिटर्स बैंक लोन अधरिंकम लैयाबिटी कि डिस्काउंट अधरिंकम अरे बाश्स अमझ में आ गया मार्टिस कोगया मार्किंग दिखस में बाइंक कंडल मिले वाले बाफिन प्लटनर्च एंगर या तो उसम अट्सुम्झ पर तो चलिए एक है एड रावी और यहां पर हीड एड़र्टाइजमेंट पर बी और बैंक लोन पर यहां पर संटेज आता है तो आपका है तो आपका यह लोग लिए किसी को माग करूगा क्या नाइं पर चेज अमाउंट तो 5000 वे नोट रिकॉड़ेन ऑगक्स अगाउंट पर चेस को इसके उपर एड़्जेस्मेंट है राइट आफ टू तू तू ताउजन बैट देट एड़ एड़ देट देटर इसके उपर एड़्जेस्मेंट है डप्रिशे राइन बिलिग एंट फाइव और पॉस्टिंग के तरफ जाएंगे फॉर्माट आयोप सब को याद है इसके उर्प्राइट उसके इंवेंट अट्र का फॉर्मेट जो ट्रौ फॉर्माट गरेट के उसके उपर लेश एड़ टुट तू ने टोट्र मिलेगा अबर इंकॉम्स एंग refund इंक्रिच्र इंक्रिश्प्र फ्टॉगंड लेगा इंकुम्स इतना ट्रेडिंग अकाउंट है पर्सानोल एक्समेंस至्थ पेटाइजमेंट पेवेंन्ट सेलिंग डरेशन इसमेंट इसमेंगे लिए इसमेंट सेलिंग के लिए यह आपका सेलिंग इसमेंग सैना कि यह व loro चाहिए है लिए है कि बाद बढ़ेंगे उसके बाद आपने नोगा बना रखा है एक एक करके करना स्टाइट करते हैं पर्चेस कहां जाएगा पर्चेस अकाउंट में च्थल न्वोज बना यह हैं पच्छिस हजार वन नेक्स उसके बाद क्या है देखो फटापड से बाद का जाएगा डेटास के सेड्यूर में इसे निचे में ऐता सब्सक्रा ओके यहां पर डेटर्स इनर कॉलम में लिख लेता हूं बारह हजार और आपको याद होगा तो इसका फॉर्माट है लेस फॉर्दर बैट डेप्स लेस न्यूर डी अब सेम चीज़ सेलिंग में भी बनने वाला क्या बाते वेरी गुड सेलिंग में भी अपन बना लेते इसको यहां पर बैट डेप्स एड फॉर्दर बैट डेप्स एड नियू आड़ी डी लेस ओल्ड डी फॉर्माट क्लियर है एनी डाउट टेलियर चल यह ठीक है तो डेटर्स का अमांट का पोस्टिंग हो गया नेक्स उसके बात क्या है ओपनिंग स्टॉक इंक्रीज अंड डिक् अगर कि लेस ओपनिंग स्टॉक तो ऑपनिंग डिया है बी सब्सके बाद आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्या है जड़ा चेक करते हैं वेजेज तो ट्रेडिंग अकाउंट में जाता है ना तो राव मतीरियल में पर्चेस में कंजम्शन में कहीं पर बिन जाएगा पर्सोनेल एक्सपैसेज में परसंन से एक्सपैसेज को record किया जाता मैं तो वेज़स कहा जाएगा पर्सोन E Vous में लेता हूं कितना है ? इननर इन कॉलम में क्योंकि इसकी उपर एड्जेस्पेट है very लाइन पर है इसको भी अपने इनर कॉलम में लिख दिया है बास समझ में आ गया गया उसके बाद है लैंड बिल्डिंग कहा जाएगा फिक्स असेट के अंदर बराबर है तो भाई फिक्स असेट का शेड्यूल अपने बना यह नहीं हम बना लेते हैं इसको भी चीक है तो यह हाँ पर आ जाता हो पहला है लाइन बिल्डिंग लाइन बिल्डिंग ती साजार वेरी गोड़ halen ज्यूलिए उसके बाद क्या है प्लांट and मस्चिनरी splend dólar प्लांट and मिशल कितना है क्वेंटी लाज़न पार पर भी फिरणाज़स्मेंटन यह भी आपका असेट है पर इस हाँ बेटा सोला हजारी लिख रहो बेटा क्लियर है यहां तक संध्या होता है यह उमर में इस नॉर्मल बेटा अभी आगे बढ़ते निक्स्ट आगे देखते हैं उसके बाद क्या दिया है पर नीचे के बाद दिया है अभी इसका दो ट्रीटमेंट बता है एक प्रॉफिट साफ साफ डाये लगा एडिटर के लिटा एंडर शेवडर्वर्टार्वर्ट में लिख नगे इसके बात क्या है बिल्स पहां जाएगा डिटर के इसके बाद क्या है इंशुरेंस कहा जाएगा एडवर्टाइजमेंट के अंदर इंशुरेंस को एड़ेस्मेंट है क्या नहीं है अच्छा दूए हजार उपे डायरेक्ली आउटल कॉलम नेच्ट उसके बाद किया उसके बाद उसके बाद उसके बाद रॉइंग्स कहा जाएगा पार्टनर क्यापिटल में डेबिट साइट पे तुब्स द्रॉइंग्स दूद्र वाइन श्री राम और रहां दूई है दू नेक्ट उसके बाद क्या है देख लेते उसके बाद दिया है cash in hand 5500 cash अकेला रहता है बिचारा राहूल जैसा है किदर है आज आए नहीं बिटा दुकेला हूँ चलो cash in hand कितना है आगे बढ़ते रेंड कितना दिया है 7000 किदर जाएगा रेंड कहां जाएगा एडमिन के अंदर कोई adjustment है क्या रेंड कितना है चले बढ़ेंगे आगे नेक्ष उसके बाद किया है आगे दिया है power and fuel कहां जाएगा power and fuel के heading में अकेला है डायरेक्ली इसको लिख दे तो अब आपावर and fuel कितना है पहली बार यह आया इतने सम्क्राइब है ऐसे दूसरे सम्क्राइब आ सकता है इसलिए format है नेक्ष बढ़ते आगे उसके बाद क्या है उसके बाद क्या है उसके बाद दिया हुआ है sales sales कहां जाएगा gross turnover में 60,000 रुपे अकेला है भाई साब यह 60,000 रुपे creditors कहां जाएगा creditors के schedule में तो भाई सार अकेला है यह मैं हाँ अकेला है पर इसको इदर में schedule में लिख रहा हूँ इसके पर adjustment कितना है 21,000 उसके बाद है bank loan कहां जाएगा secure loan में 10% bank loan 20,000 कमिसान कहां जाएगा कमिसान अधर इंकम में कमिसान कमिसान 5000 फिर और शेंडिंग रेंट कहां जाएगा liability site पर देखो प्रोविशन से अधर लाइबिटीस में डालो तो भी चलेगा तो यह अधर लाइबिटीस में चले जाएगा outstanding rent कितना एक हजार discount क्या है income है discount 500 फिर बस नहीं जा सकता इधर वह अपने को अलग से रोल पे चलाना पड़ता है शुरू बढ़ेंगे आगे next उसके बाद क्या दिया है हां जी नहीं अपने पास नहीं है आपका posting समझ में आगया केशव any doubt till year चित्राली इतना तो करी सकती है प्रीती संधिया बोपाल नहीं डिमपल समझ में अगया बोपाल उसके भाई का नाम है ऐसा क्या बोल रहें बराबर है ना चल यहां तक आ रहे ट्वीटी स्वीटी समझ में आए क्या समझा यहां तक क्लियर है सबको adjustment की तरफ जादे पहला adjustment क्लोजिंग से अगरे सरहर बार आया कि जाएगा ट्रेडिंग अकाउंट पर क्रेडिट साइट बैलेंशीट पर असेट साइट तो मिल गया inventory कितना एक effect हो गया debit दुसरा जाएगा ट्रेडिंग ट्रेडिंग तो इधर नहीं है बड़ उसका increase, decrease में चले जाएगा कितना है तीस हजार, अरे बात समझ में आया क्या, clear है, समझ में माइनस कर देंगे तो positive answer आ रहा है, दस हजार है, income है, अगर negative आ रहा है तो माइनस होगा इतना ध्यान में रखना, चले ठीक है, closing stock तो हो गया, उसके बाद क्या है, credit purchase amounted to 5000, where not recorded in books of account, 5000 का उधार का सामान खरीदा, सामा purchase बढ़ रहा है, मतलब purchase में add होगा, अब purchase किदर है, हाँ जी, add करेंगे, unrecorded purchase, कितना, उधार में खरीदा है, मतलब पैसा देना पड़ेगा, anything payable is my liabilities, बराबर है, अब किसको pay करना पड़ेगा, जिससे सामान उधार में लिया है, और उसे हम लोग कहते है, creditors, जिसने अप unrecorded purchase, कितना, पाँच हजार, समझ में आया क्या, sales करेंगे, तो data's खरीदेंगे, तो creditors, ठीक है क्या, unrecorded purchase, unrecorded sales, 12 standard में हुआ ये adjustment, फिर से, outstanding expenses, wages था, 1000, salary था, 2000, outstanding add और prepared, less, outstanding add करना है, तो wages के अंदर add करेंगे, outstanding salaries में add करेंगे, outstanding wages, 1000 रुपया, salary 2000 रुपया, भाई समझ में आया तक, तो इसका amount हो गया, 6000, इसका amount हो गया, 10,000, but adjustment तो 2000 और 1000 का है, pay करने का बाकिये मतलब, other liabilities, तो भाईया, other liabilities के अंदर ही लिख लेता हू, outstanding wages, outstanding salaries, 1000 और 2000 क्या बात है, बात समझ में आ गया, क्या, बढ़ेंगे आगे, उसके बाद क्या है, जरा चेक करते, next adjustment पे जाते, उसके बाद या, right of 2000 from bad day, maintain RDD 5% on data, time please, last में solve होगा, ये adjustment, बढ़ते आगे, depreciate land and building 5%, machine 10%, 10%, तो भाई, depreciation, भाई, किसके उपर है, land and building और machine, तो land and building पे कितना परशंद, at the rate 5%, plant and machinery पी at the rate 10%, तो भाई, 5%, 10%, 1500 और पच्चीस सो, बराबर है, अब 1500 का दूसरा effect कहां चले जाएगा, depreciation के अंदर, यहाँ पे, land and building, plant and machinery, land and building में 1500 और इस पे 25, बाद समझ में आए क्या, ती हो गया, 4000, clear हो गया, depreciation का effect, clear है, बढ़ेंगा आगे, उसके बाद, उसके बाद, provide interest on capital at the rate 5%, interest on capital, capital के नीचू, अगर आप यहाद हो तो, interest on capital capital के नीचू, interest on drawing, drawing के नीचू, interest on capital, capital के नीचू, interest on drawing, drawing के नीचू, drawing के लिए 6 महिना और capital के लिए पूरे साल का होता है, तो यहाँ पे by interest on capital, अब इसके नीचु निकालना तो इसका capital कितना है 40-30 कितना percent बोला देखो 5% बोला adjustment तो पुरे साल का है पौर एनम का है तो इसका 5% अपन calculate करेंगे इसका 5% 2000 इसका 5% 1500 यह हो गया credit दूसरा effect देने का है debit अब मेरे लिए expense है हाया नहीं अब जो भी expense है वो partner से related है तो हम क्या गर गरेंगे या तो फिर हमारे लिए देखो यहां पर net profit आता है तो net profit आने के बाद net profit आने का उसमें से हम क्या करेंगे interest on capital minus करेंगे तो यहां पर मैं अलग से profit देने के पहले में क्या करूंगा less interest on capital S और S एक को देने का है 2000 और एक को देने का है 1500 टोटल साड़े 3000 में minus करने के बाद जो बच जाएगा वो profit में partners को divide कर देगा बात समझ में आया क्या हंजी वो appropriation में जाता है यह expenses जो हता है उसे हम लों कहते है appropriation मतलब जो net profit after tax आएगा उसके बाद partners के expenses minus किया जाता है clear है पक्का चलिए तो इधर debit effect और उदर हमने credit effect तो दे दिया था next उसके बाद और कुछ है क्या नए अभी बैट डिप्स पे आ जाते है चलिए 12,000 में 2000 जाएगा तो 10,000 एड़ेट कितना परसंट बोला भी 5% मतलब 500 अब बच गया दो हीड़न एड़ेश्मेंट एक एड़टाइजमेंट और एक है बैंक लोन का पहले आख कितने साल का कर रखा है मैंने दो साल का 2 साल सल चीलेशन जोस साल के लिए 2000 एक सॉल के लिए यह यहां से लस से बेसे डेसमेंट फॉर योह कितना 3,000 बराबर है अभी 3,000 का दूसरा effect अपने लिए expense है कहाँ जाएगा selling expenses के अंदर यहाँ पर आ जाएगा advertisement समझ में आ है कितना 3,000 अब आ जाते बैंक लोन लिया है कितना परसंट 10 परसंट कितने का 20,000 का कौन से तारी को लिया है वो भी दिया है 1st Jan 2000 साल कभी खतम हो रहा है मार्च में तो जनवरी में लोन यह तो जैन फैब मार्च तीन महिने का ब्याद देना पड़ेगा तो 20,000 का 10% 3 months के लिए calculate करो 3 months के लिए calculate करेंगे कितना 500 और 500 ही आएगा बिटा 20,000 into 10% into 3 upon 12 500 और ब्याज आएगा बराबर अब यह ब्याज देना है ना तो ब्याद देना तो लाइबरिटिस का वैली बढ़ जाएगा एड आउटस्टेंडिंग इंट्रेस कितना 500 और सिक्योर लोन मतलब तो credit है credit side क्या credit दूसरा effect देने का debit expense है एक्सपेंस है तो profit and loss में जाएगा profit and loss में आप देख सकते हो आपके format के अंदर एक इंट्रेस्ट करके expenses हैं है ना इंट्रेस्ट के अंदर डाल देता है फाइं कितना है 500 रुपए अधर expenses की इंट्रेस्ट का expenses तो इंट्रेस्ट में चले जाएगा बात समझ में आ गया सारा adjustment खतम हो गया closing की तरफ जाएंगे सबसे पहला gross turnover में इधर returns कुछ भी नहीं है तो यह आ गया साथ हजार रुपए हो गया साथ हजार रुपए डनिया तक उसके अलावा चलो closing कर लेते अधर income का टूटल ले लेते 5,500 बराबर है इसका दस हजार आ रहा है इसदर आ जाएगा 30,000 रुपए बराबर है डैश इसका टूटल लागया साथ हजार सरी 16,000 हां जी हां जी 10 और 6 है यह गया 16,000 चीक है इसका टूटल ले 9,000 डैश डैश यहां पर आ जाएंगे इसका टूटल नहीं इसका दो हजार 25,000 हो गया तीन 5,500 उसके अलाबा यह 4,000 बाकी तो कुछ भी दो चलिए पहले income की बात कर ले तो आप 5,500 और 10,000 बराबर है तो income के अंदर 5,500 और 10,000 पांच हजार पांच सो और 10,000 तो यह आपको आ गया 75,500 income done expense पे raw material तो नहीं है purchase है 30,000 रुपए consumption नहीं है personal expenses है अपने पास personal expenses 16,000 का है admin 9,000 का है selling 5,500 का depreciation 4,000 का है चलिए तो यहां पे personal expenses कितना है हजार एडमीन है 9,000 ओडिटर नहीं है selling है 5,500 डेप्रेसियेशन है 4,000 इंट्रेस नहीं other expenses नहीं तो expenses है अब income minus expense कर दो आप लोग बोलेंगे वही मैं लिख रहा हूं मैं थोड़ी total करते बैठा हूं यह आपन रट्टा मार्केट नहीं बढ़ेगी हाँ चलिए लिग दो 68,000 very good 75,500 में 68 माइनस कर दो कितना 7,500 7,500 टैक्स नहीं है 7,500 अब 7,500 में 3,500 माइनस आएगा 4000 अब यह 4000 दोनों partners में बटेगा equally बटेगा 22,000 बराबर है अब 2000 का दूसरा effect इदर तो debit और partners का account में चले जाएगा credit में by net profit 2000 और 2000 अब इसका total ले लेंगे 44,000 और यह आ जाएगा 33,500 यह होता है यह उमर में नॉर्मल विला 44,000 33,500 माइनस करेंगे 3500 और 42,000 प्लस करेंगे 72,500 पराबर है तो यह क्या आ जाएगा contribution रिसीव हो जाएगा चले contribution रिसीवड मिल गया मेरे को यहां पर format में आ जाएगा contribution रिसीव 72,500 कोई reserves नहीं है तो इसका total है 72,500 बराबर है लाइबडी में secured है अपने पास हां जी कितना है secured का total 20,500 इसका total है 26,000 other borrowings नहीं है लाइबडी में provisions है यहां पर 4000 रुपए बराबर है चलिए इसका पूस्टिंग कर लेते यहां पर है तो secured loan है मेरा 20,500 का unsecured नहीं है short term borrowings नहीं है creditors का total है अपने पास 26,000 other libraries 4000 provisions नहीं है इसका आ जाएगा 46 50,500 शायद है और 72 plus 52,500 1,23,000 यह गया liabilities total समझ में आ गया asset side पर जाते है asset के अंदर यहां पर 30,000 में 1500 minus कर देंगे 28,500 इसमें 22,500 तो तीनों को plus कर देंगे 28,500 22,500 and 16,000 67,000 पक्का 67,000 67,000 इंवेस्टमेंट है नहीं loans and advances नहीं है inventory's data's है data's का total करना पड़ेगा तो data's की total प्याज़ है इधर 500 minus करेंगे तो 9,500 plus 8,000 17,500 बराबर है तो यहां पर आ जाओंगा मैं 17,500 data's में 17,500 other current asset नहीं अपने पास है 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 येस अपने पास other current asset है 3,000 रुपे advertisement का अब total कर लो 67 कितना 1,23,000 समझ मैं टैली होएगा तो यह problem तो खतम होता है न मिटा clear है तो आज के लिए इतना ही करते है उपले आपको वीडियो पसंद आए तो प्रेस वीडियो को लाइक कर देना friend group में शही करना channel के subscribe करना thank you for watching the video